अगर आप भी हैं खाने के शौकीन तो ज़रूर सब्स्राइब करें हमारे और्जू कश्मीरी कुजीन चैनल को और दबाएं नीचे दिये बेल आइकन को for more updates कश्मीरी कुजीन के इस चैनल पर आज हम बनाने जा रहे हैं एक खास सबजी जो गिया से बनती है आज की सबजी का नाम है अल यके या इसे कश्मीरी दही लौकी यकनी भी कहा जाता है ये एक special कश्मीरी वेजिटेरियन रेस्पी है ये सबजी लंबे गिया से ही बनती है इसको मैंने छील के रख दिया है अब इसके गोल-गोल पीस में काटूँगे इसके पीस मैंने गोल बनाए है और थोड़े से थिक बनाए है ताकि गले ना जल्दी से तेल गरम होने के लिए रख दिया है अब देखे मैंने इसको इसमें डाल दिया है इसको बिल्कुल हलका फ्राई करेंगे ताकि जब इसको बनाया जाए मसालों में उस समय ये तूटे ना लेकिन अगर आप फ्राई ना करना चाहें तब हम कुकर में इसे बना सकते हैं गीया फ्राई हो गया है इसे जलने ना दें और हलका ब्राउन होने पर इसे निकाल दें फ्राईट गीया के लिए एक कड़्ची तेल मैंने इस बरतन में डाल दिया है गरम तेल में थोड़ा सा हिंग डाल दिया इसे हिला लें थोड़ा सा जीरा डालने और अब इसमें एक गिलास पानी डाल दें एक चमच भरा हुआ नमक, आधा चमच जिंजर पौडर, तेड़ चमच सौंफ पौडर इसको अच्छे से हिला लें और अब इसमें ये फ्राइट गिया डाल दें दो इलाची इसमें पीस के डाल दें, एक लॉंग इसमें डाल दें और आधा चमच गरम मसाला अच्छे से हिला के इसे दीमी आँच पर पकने के लिए रख दें, पकते में इसे टाइम लगेगा, समय की बच्चत के लिए इसे कुकर में भी बनाया जा सकता है यह सब मसाले डाल कर अगर इसे कुकर में डाल दें और जरा सी केवल एक प्रशर दे दें और बन कर दें गैस तो यह जल्दी बन भी जाता है गिया को बीच बीच में चेक कर लें और इसको देख लें कि क्या यह नरम हो गया है अगर आपको लगे कि यह नरम नहीं हुआ है और पानी सूप गया है तो आप इसमें और पानी डाल सकते हैं गिया लगबग बन के तयार है अब इसमें दही डालना है अब हम दही तयार करते हैं मैंने दो कटोरी दही लिया है दही को अच्छे से बीच कर लें ताकि इसमें दाने न रहें दाने रह जाएंगे तो जब सब्जी में हम डालेंगे तो वो सब्जी फटी हुई लगेगी दही को डालते समय सब्जी को हिलाते रहें ताकि ये फटे ना गीया गर्मियों की एक खास सब्जी है जो हाजमे के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है और ठंडग भी पहुचाती है आधा चमच गरम मसाला इसमें और डाल दीजे तो गरम गरम स्वादिश्ट अल्यक्नी तयार है खाईए इसे स्टीम ड्राइस के साथ तो आज के लिए बस इतना ही कश्मीरी कुजीन के बारे में कुछ और जानना चाहें या हमारे साथ अपने एक्सपीरियन्स शेयर करना चाहें तो हमें इस चैनल पर सब्सक्राइब कीजे और फेस्बुक पर लाइक कीजे नमस्कार तिल नेरव आजगाव यूत्वी असिव लसिव तो बसिव